नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं कर्क लग्न के बारहों भाव में चंद्रमा के प्रभाव को लेकर के। अब तक हमारी बातचीत मेष लग्न से लेकर के मिथुन लग्न पर्यंत बारहों भाव में चंद्रमा के प्रभाव को लेकर के हो चुकी है। कर्क लग्न जल तत्व प्रधान लग्न है। इस लग्न में जल तत्व की ही प्रधानता है, यानी तीनों त्रिकोणों में जल तत्व की राशि बनी हुई है। कर्क राशि चर राशि जल तत्व की राशि, वृश्चिक राशि स्थिर राशि जल तत्व की राशि और मीन राशि द्विस्वाभाविक राशि जल तत्व की राशि। इस लग्न की बात करूं तो इस लग्न में सर्वाधिक कारक मंगल, गुरु और खुद चंद्रमा हुआ करते हैं। इस लग्न के जातकों को कैसा प्रभाव मिलने वाला है चंद्रमा का, आइए इसके बारे में जानते हैं। प्रिय दर्शकों, चंद्रमा एकमात्र ऐसे ग्रह हैं जो शुभ ग्रह भी है और पाप ग्रह भी है। वैसे तो ये बात बुध पर भी लागू होती है, क्योंकि बुध भी शुभ ग्रह हैं और पापग्रह भी। पापग्रह ऐसे जब वो किसी पापग्रह के साथ होते हैं तो पापग्रह बन जाते हैं, जब वो शुभ ग्रह के साथ हो तो वो शुभ ग्रह बन जाते हैं। चंद्रमा कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि से लेकर के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि तक पापग्रह बने रहते हैं और इसके बाद शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि से लेकर के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि पर्यंत ये शुभ ग्रह का फल देते हैं। चंद्रमा को समझने के लिए, चंद्रमा के फल को सबसे ज्यादा बेहतर ढंग से समझने के लिए आपकी जन्म कुंडली में इस बात को अवश्य ध्यान में रखना होगा कि मैं जब भी किसी भाव में चंद्रमा के अच्छे फल को बता रहा हूं तो आप चंद्रमा के लिए ये अवश्य देख लीजिए कि चंद्रमा या तो किसी शुभ ग्रह के साथ हो या किसी शुभ ग्रह से दृष्ट हो। अकेले चंद्रमा या तो केमद्रुम योग बनाएंगे अथवा शनि से दृष्ट होने पर विष योग बनाएंगे, शनि के साथ होने पर विष योग बनाएंगे, राहु अथवा केतु के साथ संबंध बनाए तो ग्रहण बनाएंगे, सूर्य के साथ हो तो ये अमावस्या का दोष बनाएंगे। तो इसके लिए आपको जरूर देख लेना है कि ये चंद्रमा किसके साथ बैठे हैं, किससे दृष्ट हैं। अब इसी में एक मंगल क्रूर, लेकिन वो पापग्रह है, और सूर्य से ज्यादा यानी कि शनि के बाद अगर देखा जाए तो शनि से पहले मंगल, उसके बाद शनि, फिर राहु और केतु, ये सर्वाधिक, जिसमें केतु शुभ ग्रह है लेकिन राहु के सामने होने के कारण पापग्रह की गणना आती है। आगे उसके बारे में कई बार बता चुका हूं, आगे भी बताऊंगा। लेकिन बात चंद्रमा की चल रही है तो चंद्रमा किसी न किसी ग्रह से जो शुभ ग्रह हैं उनसे दृष्ट हो, मंगल से दृष्ट होने के कारण ये जातक के अंदर धैर्य की कमी ले आएगा। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा मंगल से दृष्ट होंगे तो धैर्य की कमी आपके अंदर भर देंगे। अब आइए लग्न पर आ जाते हैं। यदि आप कर्क लग्न के हैं और आपके लग्न में ही बैठे हैं चंद्रमा, तो इसका मतलब है कि आप कर्क लग्न और कर्क राशि के हैं। कर्क लग्न और कर्क राशि ये जल तत्व प्रधान राशि हो गई, जल तत्व प्रधान लग्न हो गया, दोनों में ऐक्य है, अतः अत्यंत श्रेष्ठ। आप भावुक हैं, आप भावना प्रधान हैं, आप कल्पनाशील हैं, आपका हृदय बहुत कोमल है। आप अगर पुरुष भी हैं, इसके बावजूद सामान्य सी बातों में भी आपकी आंखों में आंसू देखने को मिल सकता है। यानी कर्क लग्न के लोग थोड़े भावुक प्रवृत्ति के होते हैं। ऐसे लोग विश्वसनीय होते हैं, ऐसे लोग सर्वश्रेष्ठतम मित्र होते हैं। अपना नुकसान करके भी अगर आपका हित करना हो तो कर सकते हैं, यानी आपके अहित को ये कभी नहीं होने देंगे। लेकिन यही इनका, इनकी सबसे बड़ी खामी है, इसी के कारण इनको सदैव नुकसान झेलना पड़ता है। यही विश्वास इनको सदैव नुकसान में डाल देता है। अतः आपको कहूंगा कि विश्वास करना अत्यंत श्रेष्ठ, लेकिन अंधविश्वास कभी ठीक नहीं है। यह अंधविश्वास आपको सदैव नुकसान में डालेगा। पुनः कहूंगा कि आप कर्क लग्न और कर्क राशि के हैं तो आप श्रेष्ठ हैं, समाज आपको मानता है, आपको सम्मान देता है, आपकी बातों को समझता है, लेकिन आप थोड़े से आलसी हैं। यहां पर आलसी का मैं निरूपण इस प्रकार से करूंगा कि आप अपने ही काम को बड़ी धीमी गति से करते हैं। औरों का काम तो आप वक्त पर कर लेते हैं, लेकिन अपने काम को टाल जाते हैं, अथवा आप प्रत्येक काम को इतना धीमा करते हैं कि आलस्य की प्रतीति होती है। इसके लिए जरूर कहूंगा कि अपने स्वभाव में बदलाव ला करके आप श्रेष्ठ सफलता हासिल कर सकते हैं। कर्क लग्न और कर्क राशि के हैं तो चंद्रमा का रत्न मोती आप धारण कर सकते हैं, चंद्रमा का आप श्रेष्ठ लाभ ले सकते हैं। अब यदि मान लीजिए कि लग्नेश जाकर के कुंडली के द्वितीय भाव में बैठ जाए, धन भाव में बैठ जाए, तो यह सूत्र याद रखिएगा कि लग्नेश जन्म कुंडली के जिस भाव में भी बैठे, जिस भाव में भी बैठेगा उस भाव से संबंधित फल में वृद्धि कर देगा। तो आपकी कुंडली में यदि लग्नेश जाकर के द्वितीय भाव में बैठ जाएं, सिंह राशि सूर्य की राशि है, चंद्रमा के ये मित्र हैं, अगर चंद्रमा के साथ तात्कालिक मैत्री इनकी बन जाए तो ये अतिमित्र गृही माने जाएंगे और उस अवस्था में आपको जबरदस्त पैतृक संपत्ति दिलाएंगे। अगर जबरदस्त पैतृक संपत्ति न भी दिलाएं तो पिता ऐसा काम करने वाले होंगे या पिता का कुछ ऐसा काम होगा जिसे करके, जिसे लेकर आप अपने जीवन काल में खूब धन कमाएंगे। यानी कि लग्नेश का जाकर के द्वितीय भाव में बैठना आपको धनवान बनाएगा, आपको ज्ञानवान बनाएगा, आपकी वाणी अत्यंत श्रेष्ठ होगी। लेकिन चूंकि सिंह राशि में जाकर के बैठने के कारण एक कमी भी आएगी। वैसे तो आप कर्क लग्न के हैं, भावुक हैं, लेकिन राशि का पचासी प्रतिशत, पचास प्रतिशत जो प्रभाव आपके ऊपर पड़ेगा उसके कारण आप स्वतंत्र विचार के होंगे, अपने मन की करने लगेंगे। गुस्सा आपको कई बार आएगी, लेकिन बेफिजूल और गलत बात पर आपको गुस्सा आएगी। देखा जाए तो सही बात पर आप अनुशासित हैं, अनुशासित ही काम करने वाले हैं। यानी कर्क लग्न और सिंह राशि होने के कारण यहां थोड़ी सी भेद थोड़ी सी परेशानी भी आपके साथ आएगी कि कई बार परिस्थितियों के कारण आप अपने आप से लड़ने लगेंगे। क्यों? क्योंकि लग्न आपका जल तत्व है और राशि आपकी अग्नि तत्व की हो जाएगी, तो जल और अग्नि का मेल नहीं, इसके कारण आपको थोड़ी समस्या उठानी पड़ सकती है। यानी अपने स्वभाव के कारण ही आप परेशान हो जाएंगे। कई बार अपने आप पर आपको गुस्सा आने लगेगा कि मैं इस तरह की हरकतें कर देता हूं, बाद में मुझे पछताना पड़ता है। हो सकता है कि इस अवस्था में आपके अंदर आलस्य भी बहुत ज्यादा हो जाए। हो सकता है आपकी वाणी जो कि बड़ी श्रेष्ठ थी, आपकी सोच जो कि बहुत अच्छी है, लेकिन कई बार ऐसा, ऐसी वाणी आप सामने वाले को बोल देंगे जिसके कारण लोग आपके शत्रु बन सकते हैं। आ जाइए लग्नेश जाकर के यदि पराक्रम भाव में बैठ जाएं, अत्यंत श्रेष्ठ। मैंने कहा था कि लग्न का मालिक जब भी जहां बैठेगा वहां वृद्धि करेगा, तो इसका मतलब है आपके पराक्रम की वृद्धि करेगा। आपके छोटे भाइयों का विकास कराने वाला होगा, छोटे भाई बहन जो भी होंगे उनको विकास देने वाला होगा। लग्नेश पराक्रमस्थ होकर के भाग्य भाव को देखेंगे, अतः भाग्य की वृद्धि कराएंगे। अपने पराक्रम के चलते आपके भाग्य की वृद्धि होगी। लेकिन चंद्रमा का एक स्वभाव है घटना और बढ़ना, तो इसके लिए पहले आपको चंद्रमा को देख लेना है कि आपका चंद्रमा किस प्रकार के हैं, कहीं वो ऐसा तो नहीं कि वो पापग्रह बने हुए हैं। यह भी देख लेना है कि चंद्रमा किस प्रकार का फल देते हैं, क्योंकि चंद्रमा का फल कुछ इस प्रकार का भी आने लगता है कि जातक किसी काम को लगातार करते करते बीच में छोड़ देगा, फिर नया काम प्रारंभ कर लेगा, यानी एक रसता, एक समरस स्थिति होकर के वो काम नहीं करता है। और अगर ऐसी स्थिति है तो निश्चित ही आपकी, निश्चय ही आपकी सफलताओं में बाधा उत्पन्न होगी। लेकिन अगर ये चंद्रमा बलवान है तो उस अवस्था में आप श्रेष्ठ पराक्रमी और श्रेष्ठ लाभ हासिल करने वाले हैं। चंद्रमा बुध की राशि में बैठे हुए हैं, कन्या राशि में बैठे हैं, तो इसका मतलब है कि ये भूमि तत्व की राशि है, आप चर लग्न वाले हैं, ये द्विस्वाभाविक राशि है। यहां भी आपके व्यक्तित्व में एक रसता नहीं दिखाई पड़ेगी, यानी कि यहां की जो स्थिति है आपको एक रस नहीं रहने देगा। ये भूमि तत्व की राशि है, लेकिन भूमि तत्व में और जल तत्व में सामंजस्य है। भूमि पर अगर जल जाए तो भूमि जल को सोख लेगी या जल दिखेगा, अगर बहुत अधिक जल है तो जल दिखेगा। उस अवस्था में कहूंगा कि अगर आप चंद्रमा का रत्न मोती धारण करना चाहते हैं, पराक्रम भावस्थ चंद्रमा का रत्न धारण करना चाहते हैं, तो पहले बुध के साथ उनके संबंधों को देखिए, फिर यह देखिए कि चंद्रमा कहीं पापग्रह तो नहीं बने हुए हैं, और फिर यह देखिए कि ये चंद्रमा पीड़ित तो नहीं, और हर बार कहूंगा कि ये देखिए कि चंद्रमा किससे दृष्ट हैं और उनके दोनों तरफ कौन से ग्रह बैठे हैं। इन भावों में, यानी इन तीन भावों में आप रत्न चंद्रमा का यहां और यहां धारण कर सकते हैं। यहां भी धारण करने की मनाही नहीं करूंगा। अगर सिंह राशिस्थ हैं और सूर्य के साथ संबंध उनके अच्छे हैं तो आप रत्न धारण करना चाहें धारण कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, परंतु अपने स्वास्थ्य का जरा ध्यान रखिएगा यहां बैठ करके, क्योंकि ठंडा में गर्म मिला हुआ है तो कई बार कोल्ड, ठंड से संबंधित शिकायतें होने लगती हैं। जैसे मौसम बदलेगा आपकी तबीयत खराब होगी, तो रत्न धारण करने से पहले जरा विचार कर लीजिएगा। शिव जी की आराधना करके आप चंद्रमा को ठीक कर सकते हैं, मां का सम्मान करके, मां की सेवा करके आप चंद्रमा को ठीक कर सकते हैं। अब ये चंद्रमा आकर के बैठ जाते हैं मां के घर में सुख भाव में तुला राशि में नीचाभिलाषी होकर के। अब चूंकि शुक्र के साथ इनकी शत्रुता नहीं है, क्योंकि ये शुक्र की राशि में ही उच्च के होते हैं, लेकिन शुक्र के साथ इनकी तात्कालिक मैत्री अवश्य देखनी है, क्योंकि अगली राशि में नीच के होने जा रहे हैं। यहां पर बैठे चंद्रमा आपको सभी सुखों को देने वाले हैं, आपके सारे सुख देंगे, लेकिन अगर ये पीड़ित हो जाएं, क्योंकि वो ऑलरेडी पीड़ित हो रहे हैं नीचाभिलाषी होकर के, अगर ये पापग्रह बन जाएं तो फिर आपके कारण घर में कलह होने लगेगा। आप इतने आलसी व्यक्ति होंगे कि आप अपना काम कभी वक्त पर नहीं करेंगे, सदैव आपकी पत्नी को आपसे यह शिकायत होगी ही होगी कि आप काम को ठीक से नहीं करते, टालते हैं, अथवा आपके पति को यह शिकायत होगी कि आप आलसी प्रवृत्ति की हैं, आप कामचोर हैं। ऐसा होगा। तुला राशि हो जाएगी, इसका मतलब है आप कर्क लग्न और तुला राशि की हैं या तुला राशि के हैं, तो कर्क लग्न भावुक और तुला राशि सामंजस्य करने वाली। अगर यहां पर चंद्रमा अच्छी अवस्था में है, पीड़ित नहीं है, अथवा गुरु से दृष्ट है, शुक्र से दृष्ट है तो अत्यंत श्रेष्ठ है। शुक्र से दृष्ट है तो ये गजकेसरी योग है, और उस अवस्था में ये जबरदस्त, गुरु से दृष्ट है तो ये गजकेसरी योग है जबरदस्त, और आपको ये बढ़िया फायदा देने वाला है। यहां बैठा चंद्रमा तुला राशि चूंकि वायु तत्व की राशि है, आप जल तत्व की राशि में वायु तत्व का कोई मेल नहीं, लेकिन यहां पर बैठे चंद्रमा से आपको तब तक दिक्कत नहीं, लेकिन पीड़ित होने की अवस्था में यह मां के सुखों को कम करेगा, मां के स्वास्थ्य को कमजोर कराएगा, और जैसा कि मैंने कहा कि आपके कारण ही घर में कलह की स्थिति बनी रहेगी। अब वहीं लग्नेश जाकर के ज्ञान भाव में बैठ जाएं तो यहां पर ये नीच के होते, होते हैं, इस बात का आपको ख्याल रख लेना है, लेकिन मात्र तीन अंश तक। तीन अंश के बाद ये नीच, नीचत्व में नहीं, सामान्य हो जाएंगे। हमेशा याद रखिएगा कि तीन अंश के बाद नीचत्व से बाहर हैं ये। ऊपर से अगर मंगल के साथ इनके संबंध ठीक हो, मंगल के साथ इनका संबंध अच्छा हो तो ये श्रेष्ठ, क्योंकि ये केंद्र त्रिकोण राजयोग बना हुआ है यहां पर, तो मंगल के साथ संबंध देख लीजिए। पुनः कहूंगा कि मैंने जितने लोगों पर आजमाया, मैंने पाया कि तीन अंश से ऊपर चंद्रमा है तो उनका मन बिल्कुल अशांत तो नहीं, लेकिन फिर भी चूंकि ये नीच की राशि में है तो थोड़ा ही सही परंतु मन जातक का अशांत रह रहा है, थोड़ा ही सही परंतु जातक का मन अशांत रह रहा है। अब ये देख लेना है कि डिग्री चंद्रमा की कितनी है। यहां बैठे चंद्रमा पर अगर कहीं से गुरु की दृष्टि पड़ रही हो तो यह अत्यंत श्रेष्ठ, आपको फिर चिंतित होने की आवश्यकता नहीं। यहां बैठे चंद्रमा का रत्न भी आप धारण कर लेंगे तो कोई नुकसान नहीं होने वाला है आपको। पुनः कहूंगा कि यहां बैठे चंद्रमा का रत्न धारण कर लेंगे, कोई नुकसान नहीं होने वाला है। यानी यहां मैंने आपको चंद्रमा का रत्न पहनने के लिए नहीं कहा, यहां मैं कह रहा हूं कि अगर आप पहनना चाहें पहन सकते हैं। यहां आ जाइए, लग्नेश होकर के अगर षष्ठस्थ हो जाते हैं तब क्या हो। वहीं एक बात और बता देता हूं कि यहां अगर चंद्रमा बैठे हैं तो आपके बाल्यकाल में थोड़ी समस्या होगी, शिक्षा में यह बाधा उत्पन्न करते हैं। बाधा कैसी उत्पन्न करेंगे? आप पांच दिन खूब मन लगा, मन लगा करके पढ़ेंगे तो फिर पांच दिन अगला आपकी पढ़ाई बाधित हो जाएगी, आपका मन ही नहीं लगेगा, मन उचाट होता रहेगा। किसी भी चीज को आप प्रारंभ करेंगे और बीच में छोड़ देंगे, यानी कि मन बहुत अस्थिर होगा। लेकिन अगर यहां बैठे चंद्रमा पर, जैसा मैंने कहा कि अगर गुरु की दृष्टि हो जाए तो उस अवस्था में आप कवि हो जाएंगे, आप काल्पनिक हो जाएंगे, लेकिन समस्या रहेगी। कैसी? कई बार आप जिस चीज की कल्पना करेंगे, किसी कहानी की अगर कल्पना कर रहे हैं तो अंत में जाकर के आप फंस जाएंगे, आपको उसका अंत मिलेगा ही नहीं। कंफ्यूजन थोड़ी सी होगी, संशय होगी। यहां आ जाइए, अगर लग्नेश आकर के षष्ठम में बैठे हैं, धनु राशि, ये अग्नि तत्व की राशि है, ये जल तत्व के हैं, आकर के अग्नि तत्व में बैठे हैं, चंद्रमा को छठवें भाव का दोष नहीं लगेगा, गुरु की मूल त्रिकोण राशि है, तो इसका मतलब है आप धनु राशि के हैं। अब जरा देखिए आपका व्यक्तित्व कैसा हो गया। आप जल तत्व के हैं, भावुक हैं, लेकिन राशि कैसी है? तो राशि धनु राशि होने के कारण आपके व्यक्तित्व में अब द्विस्वाभाविक स्थिति दिखने लगी। कैसी? आप थोड़े से मुंहफट प्रवृत्ति के हैं, आप मुंह पर ही बोल देते हैं, लेकिन बाद में आप बहुत पछताते हैं कि ऐसा नहीं बोलना चाहिए था, क्योंकि आपका मूल स्वभाव वो नहीं है। आपका जो व्यक्तित्व है वो बड़ा कोमल है, बड़ा शांत, लेकिन फिर अग्नि तत्व की राशि, इसका 50% प्रभाव, इसके चलते आप कई बार ऐसा बोल बैठेंगे जिसके कारण सम्मान आपको जो मिल रहा था वो अपमान में परिवर्तित हो जाएगा। चूंकि लग्नेश जाकर के छठवें भाव में बैठे हैं, मैं पुनः कह दूं कि लग्नेश को छठवें भाव का दोष तो नहीं होता और चंद्रमा को वैसे भी छठवें भाव का कोई दोष नहीं, लेकिन लग्नेश होकर के छठवें भाव में बैठे हैं सो ये अवयोग है और इसके कारण कई बार जातक को जीवन काल में संघर्ष करना पड़ता है। या डरने की जरूरत नहीं है। गुरु के साथ संबंध को देखिए, गुरु के साथ अगर संबंध चंद्रमा का ठीक तो फिर ये शत्रुहंता योग है। हाँ, ये आपके मां के साथ संबंध को कमजोर कर सकता है, मां के स्वास्थ्य में कमी ला सकता है, मां के साथ आपके मतभेद हो सकते हैं, लेकिन उससे अगर आप नहीं बचे, मां का सम्मान नहीं किया, तो फिर निश्चित ये चंद्रमा आपको रोगी बनाएगा, ये चंद्रमा आपको कुछ ना कुछ परेशानियां देगा, ये चंद्रमा आपको कर्ज में डाल देगा, ये चंद्रमा आपको शत्रु वाला बना देगा, यानी आपके शत्रु भरे पड़े होंगे आपकी वाणी के कारण। तो ध्यान रखिएगा, यहां बैठे हैं चंद्रमा तो आप अपनी वाणी पर कंट्रोल रखिए और मां का सम्मान करिए। अब वो लग्नेश आकर के सप्तम स्थान मकर राशि में बैठ जाएं, भूमि तत्व की राशि है, चर राशि है, और चर राशि में आकर के चंद्रमा कोई बहुत अच्छी स्थिति में नहीं जा सकते। क्यों? क्योंकि मन चर स्थिति में जाएगा तो पहले ही भागने वाला है, और चर राशि में चला जाए तो उसके प्रभाव में कोई श्रेष्ठता नहीं आएगी। शनि की राशि है तो कई बार यहां पर बैठे चंद्रमा बैठ करके अगर ये शनि के साथ अच्छा संबंध बना रहे हैं, शनि के साथ अच्छा संबंध बना रहे हैं, तो ये चंद्रमा कोई ज्यादा नुकसान नहीं करेंगे, लेकिन लग्न पर इनकी दृष्टि पड़ेगी, अपने ही घर को देखेंगे, ये श्रेष्ठ होगा, आपके दाम्पत्य जीवन को ये खराब नहीं करेंगे। लेकिन याद रखिएगा कि शुक्र और चंद्रमा ये दोनों स्त्री कारक ग्रह हैं, सप्तम भाव में बैठ करके अकेले कई बार ये दाम्पत्य को खराब कर देते हैं। इसके लिए पुनः आपको कहूंगा कि यहां बैठे चंद्रमा के लिए देखिए किससे दृष्ट है। जब ये पीड़ित हो जाए, यहां विषयोग बन जाए, ग्रहण बन जाए, तो उस अवस्था में अमावस्या का दोष हो जाए तो दाम्पत्य खराब करेगा, ये आपके व्यापार को खराब करेगा।
सफलताओं में यह बाधा उत्पन्न करने लगेगा, आपके व्यक्तित्व को यह कमजोर करेगा, पीड़ित होने पर ज्यादा। अब मान लीजिए यहां विष योग है और शनि भी साथ बैठे हुए हैं, यानी शनि ने विष योग बनाया चंद्रमा के साथ, यहीं शनि भी बैठे हैं, तो यहां पर शनि ने चंद्रमा को पीड़ित तो किया लेकिन वो शशयोग भी बना रहे हैं। अब कर्क लग्न में शशयोग कोई कारक योग नहीं है, लेकिन इसके बावजूद कम से कम उसका प्रभाव अगर शनि बलाबल के साथ है तो कम से कम 60% उसका प्रभाव मिलेगा। तो क्या होगा, तो पहले तो आप थोड़े आलसी होंगे क्योंकि लग्न पर शनि की दृष्टि, चंद्रमा की दृष्टि, लग्नेश पीड़ित, क्योंकि शनि की दृष्टि लग्न पर, वो चंद्रमा को विषयोग बनाया और शनि की दृष्टि लग्न पर पड़ने के कारण प्रत्येक कार्य आपका विलंबित हो जाएगा, तो इसके कारण आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अब यही लग्नेश आकर के कुंडली के अष्टम स्थान में बैठ जाएं तो क्या होगा, तो अष्टमस्थ चंद्रमा शनि की राशि में बैठे हैं, मूल त्रिकोण राशि में बैठे हैं, यहां पर आकर के ये कोई दिक्कत नहीं, आपको आध्यात्मिक बनाएंगे, लेकिन लग्नेश होकर के अष्टमस्थ बना हुए हैं सो आपके स्वास्थ्य में कमी उत्पन्न करेंगे। ये भी अवयोग है, छठवें आठवें बारहवें में जब भी होंगे अवयोग होगा। तो आप कह सकता हूं कि जीवन काल में आपको आपके जीविकोपार्जन में ये संघर्ष बहुत ज्यादा कराएंगे। दूसरों को आप छू दीजिए, दूसरों का कोई काम करा दीजिए, उसका काम तुरंत हो जाएगा, लेकिन आपके काम बाधित होंगे, आपके काम में समस्या उत्पन्न होगी, आपका बनता हुआ काम कई बार विलंबित हो जाएगा, रुक जाएगा। लेकिन पुनः अगर यहां बैठे चंद्रमा गुरु से दृष्ट हो, शुक्र से दृष्ट हो या किसी शुभ ग्रह से दृष्ट हो तो आपको बहुत ज्यादा आध्यात्मिक बनाएगा, धार्मिक प्रवृत्ति का बनाएगा, बुद्धिमान और ज्ञानवान बनाएगा, आपको यह धनी बनाएगा। यानी कि यहां बैठे चंद्रमा से डरने की जरूरत नहीं। रोगों के मामले में मैं बार बार कहता हूं, चंद्रमा बड़े रोग नहीं देते, लेकिन छोटे छोटे रोग हमेशा देते रहते हैं। ठंड जनित रोग, शीत रोग ये हमेशा देते हैं। तो इसके लिए आपको चंद्रमा को देखने की अत्यंत आवश्यकता है। अब आ जाइए लग्नेश आकर के भाग्य भाव में बैठ जाएं, अत्यंत श्रेष्ठ। यहां पर थोड़ी सी समस्या है, भाग्य के तो आप बहुत धनी हो गए, लग्नेश आकर के भाग्य भाव में हुए तो आप भाग्य के अत्यंत धनी हुए, यानी महाभाग्य एक तरह से बन गया, परंतु आपकी राशि मीन हो गई। तो कर्क लग्न और मीन राशि दोनों जल तत्व, दोनों की मैत्री, लेकिन आपका मन बहुत अस्थिर होता है। एक तो आप भावुक हैं और दूसरा आपका मन बहुत अस्थिर होता है, आपके मन में भटकाव होता रहता है, आपके द्विस्वभाव की स्थिति बनी रहती है, आपके मन में संशय की स्थिति उत्पन्न होती रहती है। लेकिन चूंकि आप भाग्यवान बहुत हैं, अतः आपके काम सारे होंगे, जिस काम को आपने प्रारंभ कर लिया वो पूरा हो जाएगा, आप काम ठान लेंगे, काम बन जाएगा, यानी भाग्य यह पूर्ण सहयोग आपको देगा, भाग्य का पूर्ण लाभ आपको मिलने वाला है। अब पुनः एक बार पीछे ले आऊंगा, यहां बैठे चंद्रमा, यहां बैठे चंद्रमा, यहां और यहां, इन भावों में बैठे चंद्रमा का रत्न अगर आप धारण करना चाहते हैं तो यह देख लीजिए कि चंद्रमा की स्थिति क्या है, तभी आप इनका रत्न धारण करिए। इनका रत्न आप धारण कर सकते हैं क्योंकि भाग्य भाव में होकर के बैठे हैं, तो जहां बैठेंगे उसकी वृद्धि करेंगे, तो ये तो तय हो गया कि आप जन्मजात भाग्यवान हैं।
और गुरु भाग्य से तो सोलहवें वर्ष के बाद ही आपका भाग्योदय हो गया है, तो यहाँ बैठे चंद्रमा का रत्न धारण कर सकते हैं। इन तीन भावों में भी कर सकते हैं, लेकिन पहले चंद्रमा की स्थिति को देख करके। मान लीजिए चंद्रमा आपको ठंड जनित रोग दे रहे हो और आपने चंद्रमा का रत्न धारण कर लिया तो ये सब आपके स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव डालेंगे। सो इनके रत्न से बचिए। इनके रत्न की जगह आप भगवान शिव की आराधना करिए, सोमवार का व्रत करिए, पूर्णिमा का व्रत करिए, शिव जी को सोमवार के दिन जाकर के दूध अर्पित करिए, आपको ज्यादा फायदा मिलेगा। आ जाइए कुंडली के दसम भाव में। लग्नेश आकर के दसमस्थ हुए हैं, अत्यंत श्रेष्ठ कह सकते हैं। कल ही मैंने बताया था कि लग्न का मालिक दसम भाव में जाकर के बली होकर के बैठ जाए, उच्च का स्वराशिस्थ हो जाए तो और बढ़िया, यहां पर मित्र गृही होंगे। मंगल के साथ अगर इनका संबंध तात्कालिक मैत्री में अच्छा हो गया तो ये अत्यंत श्रेष्ठ। जातक को आजीवन गरीब घर में भी जन्मा हो तो आजीवन धनवान होता है। लेकिन एक समस्या है, क्या? तो आपके स्वभाव में अंतर आया है। कैसा? कर्क लग्न और राशि मेष, मेष राशि होने के चलते ये चर राशि है, मंगल की राशि है, अग्नि तत्व की राशि, जल तत्व और अग्नि तत्व में मेल नहीं, उसके कारण आपको क्रोध थोड़ा ज्यादा आ जाता है, धैर्य की कमी हो जा रही है, आपकी वाणी थोड़ी ऐसी हो गई है कि सामने वाले लोग बुरा मान जा रहे हैं। तो इस पर आपको कंट्रोल करना है, इस पर आपको अंकुश लगाना है, नहीं तो इसी के चलते जिस काम को आप कराने में माहिर हैं, जो काम करके आप सफल हो सकते हैं, वहां भी आपका काम बिगड़ने लगेगा, लोग आपका साथ छोड़ने लगेंगे। आप इसके लिए जाने जाते हैं कि जिससे भी आप जुड़े उसको फायदा पहुंचाएं, और लोग, हालांकि आपको ज्यादातर लोग यूज ही करते हैं, पर फिर भी यहां पर बैठ जाएंगे चंद्रमा तो आप दूसरों को यूज करने का प्रयत्न करने लगेंगे और ठीक आपके स्वभाव के विपरीत हो जाएगा। हालांकि यहां बैठे चंद्रमा आपको कर्तव्य परायण बनाएंगे, कर्म के क्षेत्र में जबरदस्त सफलता दिलाने वाले बनाएंगे। तो यहां बैठे चंद्रमा को मैं श्रेष्ठ मानता हूं। यहां पर बैठे चंद्रमा का रत्न आप धारण कर सकते हैं, परंतु ये देखिए कि चंद्रमा किससे दृष्ट है, किसके साथ बैठे हुए हैं। चंद्रमा के साथ यह सूत्र हमेशा लागू रहेगा। आ जाइए कुंडली में एकादश स्थान में, प्रॉफिट हाउस में, यहां पर चंद्रमा उच्च राशि में होकर के आकर के बैठ जाएंगे। वृषभ राशि स्थिर राशि है, यहां पर बैठ करके चंद्रमा आपको आजीवन पैसे की कमी महसूस नहीं होने देंगे, पैसा आता रहेगा। हां, यह जरूर है कि एक जैसा पैसा कई बार नहीं आता, पैसे में उतार चढ़ाव देखने को मिलती है कि इस माह ज्यादा तो अगले महीने कम है, क्योंकि इनका यह स्वभाव ही है घटाना और बढ़ाना। लेकिन पुनः कहूंगा, क्योंकि उच्च राशि में आकर के बैठे हैं और लग्नेश होकर के बैठे हैं, तो लग्नेश का एकादशस्थ होना सीधी सी बात है कि महा आयस, यानी कि ऐसी स्थिति में कि जातक के स्वभाव में ही यह बात बन जाएगी कि ये न केन प्रकारेण पैसा कमाया जाए, ये न केन प्रकारेण पैसा प्राप्त करने के लिए प्रयत्न किया जाए, और जातक प्रयत्न करता रहता है और पैसे भी आते रहते हैं। तो यह बहुत श्रेष्ठ है। आ जाइए कुंडली के बारहवें भाव में, लग्नेश जाकर के बारहवें भाव में अपने ही घर से द्विद्वादश का संबंध बना लिए। यहां रत्न धारण करिए, यहां धारण करिए, यहां धारण करिए, यहां रत्न धारण करने से बचिए। क्यों? मिथुन राशि में होने से कोई दिक्कत नहीं। पहले तो कहूंगा कि चंद्रमा का संबंध बुध के साथ देख लीजिए, लेकिन लग्नेश होकर के बारहवें भाव में बैठे हैं तो पुनः कहूंगा ये संघर्ष कराएंगे, जन्म स्थान से दूर जाने को कहेंगे, दूर जाकर के ही आप माता पिता का की सेवा कर सकते हैं, यानी जन्म स्थान से दूर रह करके अपने स्वदेश, अपने घर की सेवा करिए, अपने घर की देखभाल करिए।
आपका जो अपना घर है, जो आपने बनाया हुआ है, उस घर में अगर उस घर से दूर रह रहे हैं तो भी उस घर में उसकी देखरेख, साफ सफाई कराते रहिए, आपके चंद्रमा ठीक रहेंगे। वहां बैठे चंद्रमा आपको धार्मिक बनाएंगे, वहां बैठे चंद्रमा आपके पैसे धर्मकर्म में खर्च कराएंगे और श्रेष्ठ ही खर्च कराएंगे। यानी इस चंद्रमा से आपको फायदा तो होगा, लेकिन पीड़ित हो जाएं, अमावस्या के दोष से ग्रसित हो जाएं तो ये कमजोरी खड़ा कर देंगे। आपकी नेत्र में समस्या खड़ा कर सकते हैं, आपके स्वास्थ्य में समस्या खड़ा कर सकते हैं, आपको शत्रुओं के द्वारा पीड़ित करा सकते हैं। आप जीवन पर्यंत अपने व्यय को लगातार पैसे को पकड़ने का प्रयत्न करेंगे। आपके स्वभाव में यह बात होगी कि पैसों को, पैसे को बचाऊं, लेकिन चाह करके भी आप पैसा बचा नहीं पाएंगे। यह पीड़ित होने पर ज्यादा होगा, अगर पीड़ित ना हो तो यह समस्या कम से कम होगी। प्रिय दर्शकों, कर्क लग्न के बारहों भाव में मैंने चंद्रमा के बारे में आपको बताया। अब यहां एक बात बता देता हूं, चंद्रमा आपकी कुंडली में यदि कमजोर है, कि मद्रुम से पीड़ित है, विषयोग से पीड़ित है, ग्रहण से ग्रसित है, मेरी सिर्फ एक राय मानिए, आपको जितने उपाय करने हो, जितनी शांति करानी हो कराइए, लेकिन मेरी एक राय मान करके घर के आसपास कोई शिवलिंग ढूंढ लीजिए, शिव मंदिर ढूंढिए और शिव जी को जाकर के दूध अर्पित करिए। घर में पारद, NARMDESHWAR अथवा स्फटिक का शिवलिंग रखिए और शिव जी का की रोज आराधना करिए। शिव जी की जितनी आराधना करेंगे उतना ही आपको लाभ मिलेगा और चंद्रमा से संबंधित जितने भी दुर्योग हैं वो शांत हो जाएंगे। याद रखिएगा, किसी प्रकार की शांति से कोई दुर्योग खत्म नहीं होता है। एक ही उपाय है, लगातार आराधना भगवान की करके उस दुर्योग पर विजय प्राप्त किया जाए। तो आशा करता हूं आप ये जरूर करेंगे और अपने दुर्योगों से शांति पाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। कल हमारी बातचीत सिंह लग्न के बारहों भाव में चंद्रमा के प्रभाव को लेकर के होगी। तो इजाजत दीजिए, कल तक के लिए, कल पुनः हाजिर होऊंगा। नमस्कार।